नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है एक्साम पाथ फाइंडर में जहां हम आपकी लिए कॉम्टेटिव एक्जाम्स, कवर्मेंट जोब्स और एड्मिशन से रेलेटिल इन्फोर्मेशन लेकर आते हैं तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो की तरफ भरते हैं आज की वीडियो में हम बात करेंगे दोस्तों उत्तर प्रदेश पब्लिक सर्विस कमिशन इन्वाइट्स अप्लिकेशन के भारे में प्रदेश अप्र सब्सक्राइट्स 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 अ sub-register are assistant prosecuting officer transport district basic district Adhikari associate Dios district administrative officer district audit officer revenue audit assistant controller legal measurement assistant controller leisure measurement grade 2 or system labor commissioner district program officer senior lecturer district probation officer child development project officer designated officer food safety officer is there district officer district gain officer labor enforcement officer अधिक जानकारी के लिए दोस्तों जैसे कि एलिजिबिलिटि ग्राइडिरिया, स्लेवर्स, फी पैटन, एनिक शर्स एच्सेक्टरा के लिए आप नीचे दिये का अताश्मेंट को गो थू कर सकते हैं दोस्तों इसकी जो एज लिमिट है दोस्तों हो है 21 से 40 साल जो इसकी स्टार्टिंग देथ है दोस्तों हो है 5-2-2021 जो लांस डेट है दोस्तों हो है 5-3-2021 जो इसका अप्लिकेशन वोड़ दोस्तों वो ऑनलाइन है आप इनकी वेबसाइट sttps.uppsc.up.nic.in पर भी विजिट कर सकते हैं दोस्तों और जैसकी पोस्टिंग दोस्तों हो है उत्रपदेश इंडिया चलिए दोस्तों देखते हैं ओफिशन नोटिफिकेशन में क्या है जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे आपको सारी पोस्ट के हिज़ाप से इंफोर्मेशन दी गई है कमबाइन स्टेट, अपर सबॉर्डनेट सर्विस्स, PCS एक्सामिनेशन इन सभी के बारे में आपको जो भी इंफोर्मेशन चाहिए या कोई भी जानकारी लेने हो दोस्तों तो आप इनसे गो थू कर सकते हैं दोस्तों यह आपका दूसरा ओफिशन लोटिफिकेशन है दोस्तों इसमें भी आपको सारी जानकारी मिल जाएगी और आपको सारी related information मिल जाएगी दोस्तों आप इसे go through कर सकते हैं अधिक चानकारी के लिए दोस्तों आप हमारे forum पर भी visit कर सकते हैं जो है community.exampathfinder.com आपको यहाँ पर सारी information मिल जाएगी दोस्तों और अगर आपकी कोई भी query हो या आप कुछ भी पूछना चाहते हूं दोस्तों तो यहाँ पर आपको एक reply section दिया गया है वहाँ पर आप अपनी query और information पूछ सकते हैं दोस्तों और हमारी community से direct interact कर सकते हैं तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही दोस्तों मैं आशा करते हूं आपको अधिक information मिल पाई होगी और अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो उसे like जरूर करें और हमारे channel को subscribe जरूर करें दोस्तों तो मिलेंगे अगली वीडियो में दोस्तों तब तक के लिए धन्यवाद